हेलो गाइस, नमस्कार। फिर से आप सभी का आपके हमारे Vacancy Era education में स्वागत है। तो दोस्तों कैसे हो आप? और आज अपन फिर से बात कर रहे हैं बी ए आर सी यानी कि भामा परमाणु अनुसंधान केंद्र। अगर आप एक सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं तो आज दसवीं बारहवीं पास आउट के साथ आप लोग सभी इसमें आवेदन कर सकते हैं। आज हो चुकी है चौबीस जून और चौबीस जून को इसका विज्ञापन जारी हुआ है। आवेदन प्रक्रिया एक महीने तक चलने वाली है। भारत के सभी विद्यार्थी इसमें आवेदन कर पाएंगे। आप लोगों के पास काफ़ी समय मिलेगा आवेदन करने के लिए। बात की जाए आवेदन बिल्कुल ऑनलाइन होगा। महिला हो पुरुष हो, जिसके पास अगर दसवीं की क्वालिफिकेशन है तो आप लोग जरूर इसमें अप्लाई कर सकते हैं। किस तरीके से करना है, क्या करना है और विज्ञापन की क्या अपडेट है, इन सारी चीज़ों की बात अपन करेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की इस अपडेट को। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब, बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। आने वाले हर एक विज्ञापन की जानकारी सबसे पहले आपको मिलती रहेगी। तो दोस्तों ये देखिएगा, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के तहत एटम रिसर्च के अनुसार ये निकाली गई वैकेंसी है। ओपनिंग डेट की बात की जाए यानी कि आज हो चुकी है बीस जून और ओपनिंग डेट इसकी होने वाली है जुलाई में, यानी कि जुलाई की पहली डेट को इसका ओपनिंग होगा और पहली डेट से ही फॉर्म भरे जाएंगे। अभी फिलहाल विज्ञापन online application are you invite, जो भी कैंडिडेट इसमें आवेदन करेंगे वो विद्यार्थी इसमें होंगे बॉम्बे, त्रिपुरा और कर्नाटका या फिर इसके एन आर बी क्षेत्र में जो भी आते हैं वो विद्यार्थी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। स्टेनो ग्रेड ग्रेड थर्ड के अनुसार या ग्रुप सी के अनुसार वैकेंसियां अपडेट की गई है, जिसमें general, O B C, S C, S T category को इनवाइट किया गया है। और बात की जाए दसवीं स्टैंडर्ड यानी कि सीनियर सेकेंडरी बोर्ड के अनुसार अगर आपके पास दसवीं क्लास में पचास परसेंट पास आउट हैं तो आप जरूर अप्लाई लगा अप्लाई कर सकते हैं। I hope कि ये सारी चीज़ें आप लोग समझ चुके होंगे। आगे बढ़ते हैं और पॉइंट्स इसमें क्लियर करते हैं। जैसे पॉइंट्स होंगे, एग्जाम क्या इसमें होने वाला है और दसवीं बारहवीं वाले विद्यार्थियों का क्या सीजन है, इसमें किस तरीके से अप्लाई करना होगा, इसके लिए और क्या क्या डिमांड की गई है। मान लीजिए आपके पास दसवीं का पास आउट सर्टिफिकेट है जिसमें minimum speed per words per minute के अनुसार इंग्लिश स्टेनोग्राफी होनी चाहिए। अगर ये है तो आप लोग लगा सकते हैं। साथ में टाइपिंग भी होनी चाहिए तीस वर्ड पर मिनट के अनुसार। एज की बात करें अट्ठारह साल का या सत्ताईस वर्ष तक का, दोनों के बीच का जो भी जनरल ओ बी सी का स्टूडेंट है वो लगा सकता है। जबकि अपन बात करें अट्ठारह से तीस या सत्ताईस वर्ष का, जिसमें ओ बी सी एन सी एल का तीस हो जाएगा, जबकि S C S T category की बात करें तो बत्तीस साल का हो जाएगा। तो यानी कि ये थोड़ा रिजर्वेशन के आधार पर होगा।
अब बात करें सैलरी की, तो सैलरी अच्छी खासी मिलेगी। इसमें ग्रेड पे होगा पच्चीस सौ रुपये, यानी सॉरी पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये से स्टार्ट होगा लेवल वन और फोर मैक्सिमम अनुसार। इसमें बात करें आगे और क्या चीज़ें होने वाली है, एग्जाम इसमें होगा, बिल्कुल होगा। फॉर्म भरने के बाद आपका एग्जाम होगा, एग्जाम में मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी, उसके आधार पर चयनित निकाली जाएगी, जब जाके आप लोगों को नौकरी मिलने के चांसेस बनेंगे। जैसे कि एग्जाम होगा तो क्या सिलेबस होगा, देखिएगा मॉडल सिलेक्शन के अनुसार ऑब्जेक्ट टाइप के क्वेश्चन होंगे। वन आवर्स का टाइमिंग आप लोगों को दिया जाएगा, जिसमें होंगे क्वेश्चन जर्नल कोर्स होगा इंग्लिश का, जबकि जर्नल या जी एस यानी जी के होगी, या फिर जनरल रीजनिंग्स वगैरह होगी, या फिर आपको जो भी करंट अफेयर्स के क्वेश्चन है वो सारे इसमें इंक्लूड किए जाएंगे। नेगेटिव मार्किंग इसमें दी जाएगी। टेस्ट जो स्टेनोग्राफर टेस्ट होगा वो भी इसमें दिया जाएगा। I hope कि ये चीज़ भी आप लोग समझ चुके होंगे। तो दोस्तों बात करूं मैं सीधी भाषा में तो दसवीं बारहवीं वाले विद्यार्थी इसमें अप्लाई करेंगे, लेकिन स्टेनोग्राफर का सर्टिफिकेट आप लोगों के पास होगा तभी आप लोग इसमें अप्लाई कर पाएंगे, अन्यथा आप लोग इसमें अप्लाई नहीं कर पाएंगे। I hope कि ये सारी चीज़ें आप लोग समझ चुके होंगे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। और विज्ञापन जब इसका जारी हुआ है अच्छी बात है, अगर आप लोगों को आवेदन करना है तो जल्दी कीजिएगा, नहीं कर पा रहे तो कमेंट कीजिएगा, मैं आप लोगों की मदद करूंगा। इंस्टा पेज पे है, वहां पे मैं आप लोगों की मदद करने की कोशिश करूंगा। आज का इतना ही, नई वीडियो या फिर नई वैकेंसी के साथ फिर अपन एक और वैकेंसी की शुरुआत करेंगे। Thank you, जय हिंद।